नमस्कार यह देखिए गाये को गले लगाने के क्या लाब होते हैं मैं आपको बताता हूं गाये को गले लगाने को अमेरिका में तो कहते हैं काउ हगिंग थ्रैपी काउ कड्लिंग थ्रैपी काउ तो महां पर तो इसकी बहुत कीमत है डॉलर में कीमत होती है हजारों डॉलर कीमत होती है एक घंटा गावाई को गले लगाने की यह देखिए जो गाय का शरी है गाय के शरी की जेखिए लोगों का ब्लड़ पेशर ठीक हो सकता है अगर 40 दिन तक 10 मिड़ के लिए हम गाय के पास रहे दस मिनिट के लिए अगर गाय का हाथ सेल आएं इसके कमर को सेल आएं और इसके पास में रहें तो बड़ा सारा लाम मिल सकता है बड़ी सारी बीमारियां दूर हो सकती है जो stress related बीमारी है आज कल जैसे मानों से बढ़ती जा रही है तो उसमें stress diseases या lifestyle diseases बहुत जादा बढ़ती कर लें तो इसे बड़ा पर जादा लाव मिल सकते हैं अगर हम थोई-हदा स्मय उच्ट गजारें और वह अगर हम सुबह के समय आके गाय के साथ जारेंगे तो उसे बड़ा सारा लाव्म होने वाला मैं चाहता हूँ कि आप एक महिना मेरे कहने से ऐसा करके देखिए देखिए आपकी लंबी बिमारी रिवर्स हो सकती है अगर आप सुबह सुबह जल्दी उठेंगे सुबह जल्दी उठने से बड़ा सारा राम मिल जाएगा फिर हम खाना अगर अच्छा खाएंगे हरी सब्दिया, खिच्री, दलिया, दा, लोटी, सिंबल खाना खाएंगे उससे बड़ा सारा राम मिलेगा फिर अमर गाय के पास आके काउ हगिंग करेंगे उससे बड़ा सारा राम मिलने वाला है किवर तीज दिन आप ऐसा करके देखें और फिर देखना क्योंकि जो गाय के पंच गवे है उससे तो लाम मिलता ही मिलता है गाय के मुत्र से, गाय के गोबर के अर्क से बड़ा लाम मिलता है गाय के घी से, जो गाय का घी है अगर गाय के घी को गाय के गोबर के उपले के उपर जला के हवन करें तो उसे एक तोला घी से एक टन उक्सिएन निकलती है जो कि बड़ी मानवजाती के लिए लाब डायक है ये जो गाय है ये चलता फिर ता उक्सिएन का सिलेंडर भी है इससे उक्सिएन निकलती ही रहती है हमेशा तो इसलिए ऐसे प्राणी का लाब क्यों न उठा पाएं गाय गाय को माता का दरजा इसलिए दिया गया है कि गाय में बढ़ा सारा मानविजाती के साथ रिष्टा शुरू से ही है वह बढ़ा सारा मानव जाती के लिए लाब के लाइक है और फिर अनेक पुरानों में वेदों में वन्नन है भारत के परदान मंतरी शी नरींद्र मोडि जी बहुत ने भी गाय माता को सराह है उन्होंने बोला है कि गाये 10 करोड लोगों का एक आजीविका का साधन है भारत में और आने वाले समय में इसमें और भी ज्यादा एक जो भारत की अर्थ व्यूस्ता को ठीक करने की चमता चुपी हुई है लोगों को उसका लाब उठाना चा पाड़हम अटा आणी यह बड़ी लुखधायक होती है इसका मानव जाति में इडा और पिंगलनाyas होते हैं इसी तरह से गायव फेले- manifestation करद को एक चेंज करें और पिले-पिले द्रव के रूप में बदल देती है जैसे नहीं अब होती है यह तвал पीलेना का द्रव जिसमें की थोड़ी सी मात्रा में सोना होता है अगर गाये का एक कुंटल दूद को हम बाले उसमें से एक मासा सोना निकलता है एक मासा सोना तो इसलिए गाये का दूद बड़ा ही कीमती दूद है जो प्योड देशी गाये का दूद है इसे एटू मिल्क कहते है एटू मिल्क कीमती माना गया है modern science ने भी रिसर्च किया उपर कि एटू मिल्क का उपयोग करने से बड़ी सारे लाब मिलते हैं मानो जाती को आज कल दुनिया में ज्यादा से जादा एवन मिल्क लिए जिसके वैसे फैटी लिवर पीसी ओडी फाइब्रोइड और तरह तरह की बिमारी होती मं औरहर उसले की है जो गblock कई कहरते है और को टूट्रोट लिए में ड़र को धार गाले कर अगर यह लाब मिलेगा बशर्त कि हमारी तो दोसरे लाब हम अमरत बाइन के पीए एक उजदी मान के पीए कुछ ताकत की चीज मान के ना पीए हम और उसका उजदी का काम करेगा हमें निरोगी रखेगा हमारी इम्मुटी को इंपरूव करेगा तो इसलिए उसका लाब उठाए और इस तरह से गाय के दूस की बनाई हुई जो है वह इसमें को दिष्टी दूरा नियुक्त कर सकते हैं इसके पूरी बोड़ी कि अगर मालिश करेंगे घृष्टी जयासे रोटी देते हैं तो जो गाए के नाग से फुफकार निकलती है वो हमारे हाथों पर परती है तो वह विकार से भारतिये शाष्ट पर में आया है कि हमारे आत्मा है पवित्र होयाती है तो एसा मतने हमें पर्वित्र, और जाये का रहा? पौध होंकी प्लान्टेशन की हैं cał Metal गएंगें और प्रकृति साथ रहने से हमारी बड़ी सारी स्ट्रेस और तो मैं तो में चाहता हूं कि आप लोग समय निकाले और प्रकृति के साथ आए लाइसाल होते ही अधिकतर वीमारिये ठीक होने लगती है 90% of the diseases आजकल lifestyle diseases हैं तो lifestyle को nature के साथ रखें तब आप निरोग रहने बाले हैं सो वर्स तक निरोग रहेंगे Thank you